सिर्दार गुलजार सिंग संदू हुरा दी कहाणी शहीद पारत हिंदोस्तान ते पाकिस्तान दो पागा विच वंडिया गया सी पामे उदो तक हुश्यारपुर्दे नज़्दी की पिंडा विच चोखी वडटोक हो चुकी सी पर सड़े इलाके विच हाले शांती सी मैं ते नूरा तकिये विच अंबी दे बूटे थले बैठे इतिहास दा कोई सुवाल याद कर रहे सा नूरे दी पैन रेम ते सड़े शहीद्दा वड़े खेत विच चरी वड़े सी शहीद्दा अते तकिये विचकार केवल एक खेत दी विथ सी पर मेंनू उस तकिये दा इनना पैने सी जिनना शहीद्दा दा शहीद काफी करामात बाड़े समझे जान दे सन पेली तो लेके अठमी जमात तक मैं कच्चा पक्का कोई इम्तिहान शहीद्दा दे परशाद सुखन तो बिना नैसी दिन्दा ते मेरे बाबा जीदा केना सी के एसे कारण मैं कदी फेल नैसी हुया नूरे दी पैन रेम ते मैंनू बड़ी चंगी लग दी सी ते अज इस गल्दी पुष्टी क्रोंड ली मैं नूरे नू पुछिया तेनू अपनिया दोना पैना मिच्चों रेम ते चंगी लग दी है के जैना जैना नूरे ने अपनी वड़ी पैन दा नाम लेया जिड़ी चार पंज वरे पहलना व्याही जा चुकी सी तेनू रेम ते क्योंनी चंगी लग दी मेरे मुखों अपोल ही निकल गया पर फिर मेनू ख्याल आया के नूरा मेरी गाले दा कोई होर पाव ना कड बैठे मैं शर्मिंदा जा हो गया इसलेई के रेम ते मेनू निक्के हुंदेनू मार दी हुंदी सी ते जैना प्यार नाल खड़ों दी सी नूरे दा उत्तर सुनके मेनू तसली हुई के नूरे ने मेरे प्रेशन दा उयो पाव कड़िया सी जिड़ा है सी फड़़़ड करदा शहीद दा वाले पिपड़ तो एक मोर उड़िया ते उस दा नमा नकोर खड़ हवा वेच डिक्के डूले खांदा हेठा आड़ि गया मैनू उना दिना वेच मोर दे खड़ एक अठे करनदा बड़ा शोंक सी कताब नूरे नू फड़ा के जद पजया पजया मैं खंब कोण पुजा तक खंब रेम ते दे हाथ वेच सी ए खंब ता मैं चुकना सी मैं नराश्या होके रेम तेनू आख्या पर होनता मैं चोक वेठी हां रेम तेने उत्तर दिता कुझ भी होवे, खाम्ब ता तेन्, मैंनू देना ही पवेगा, मैं जद की ती, फिर ता मैं कदि भी ने देंदी, इनना कैके, ओं मुस्करा आपे, खाम्ब ता तु देही देहेगी, मैं भी मुस्करा के आखे, होट तेन्नू पामे मैं कुझ ने कैंदा, चोकले अपना खांब उसने मेंनू कूर के तक दिया किया खांब सुटके ते परी चोक के उपेंडवालनू तुर पे दूर तक मेंनू उसती पीड़ी चुन्नी वखाई दिन्दी रही ते मैं उस वल इंज वेखदा रहा जिमें इस सिट्टे उत्ते पोंचना चोदा होमा के उसने मेंनू प्यार नाल कूर रहा सी जाके अर्ना नाल खांब लेके जद बापस तकिये विच्चाया ता नूरे दा अब्बा बदरू साई सुवेर विले दी नमाज पढ़ रहा सी तुसी पुच्छोगे ओ क्यों एवी एक रौचक कहाणी है दो दन पहला एक नहांग सेंग ने साड़े पेंडवेच एलान कर देता सी के केवल ओयों मुसल्मान हिंदोस्तान विच रह सकनगे जिड़े हिंदू जा सेख बन जान ते बाकी सब पाकस्तान पंच्वा दिते ज जानी के बहुते वड़े पेंड़ सन फेर भी ओथे जेड़ा अड़या नेजियानार बेन देता गया सी साड़े पेंड़ दे मुसल्मान अमरत शकंड़े त्यार हो गये एलान तो दूज़े दन साड़े बाबबा जी ने पेंड़ दीता अर्मसाड़ा वेच डेर सो कड़े देमगवाय उन्ने खंड़े वड़े कंगे उन्निया ही कच्छा ते उन्ने ही पीड़े रंग दे पटके जद अमरत ले देग त्यार करन बास्ते चाशनी दे कड़ाहे चड़ाये जान लगगे तर पिछ्यों किसे स्याने दी अवाज आई ये हुजे अमरत दकी लाव इना म मुसल्मान ना दकी प्रोसा काल नू कड़े ला के फिर मुसल्मान मैं पिछे मुड के तक्या तब बापा फुमन संग जी बोल रहे है सन इना कहके उन्ना ने अपनी अफेम दी डबी वीचो एक गोड़ी कड़ी ते मूँ बच सुटके पानी दा कोट पर लिया हूर कितना द अमरे शिकाया जावे पेंड़ दे स्याने आवेचो एक ने पुछिया चटके वड़ा बाबाजी ने अपने खूंडे दे सहारे उठ दिया आख्या बिल्कुल ठीक सब स्याने रजामंद हो गये साड़े सेख प्रावानू उदर हलाल खड़ाया गया किसे ने पाकस्तान दि रहे पलो पली पांच छे बक्रे चटका आदित्ते गये हुश्या आरपुर जेले दे सारे पिंड़ा मेच जित्थे वी मुसल्माननों सेख बनाया सी चटके दे अमरत नाल ही बनाया सी पद्धी पोसी कितना मजारा गिंजो बाकी गौंडी पिंड़ा मेच भी ए अमल करना स मुसल्मानना दे देलवेच एक चड़दी ते एक उफ्तरदी सी पर कार कोज नहीं सन सकदे गुरु जी ने कड़ा प्रशादी देख द्वारा अमरे शकाया सी बाप पुजी ने बाबे फुमल सेंग नू होडी जी टोकिया चोप्रिया कारोई मुडिया बहत या नुगो च जानी कड़ी दिया बाबे हो रां बापुजी नू चौपक रा देता ते फिर खूंडे दे सहारे चाटके ते बल्टोयां दा ओ मुवाइना करन लग पे आज मैं गौन अलवेख्या के बाबाजी ने करपान ने इसी पैनी करपान दी था ओ खूंडा ही रख देसन कड़ी प सौरे औरांग जेवने सननू जबरदस्ती मुसल्मान बना देता सी चाटके दी बोटी मुवेच पौंदे होई सुन्नी मुसल्मान अपने हिंदू सेक प्रामनार गल्ला करने सन बाबापुमन सेंग ते होर स्याने वी अपनी सरदारी ठाट वेच बैठे कदी अफीम ते कद चाटके दी बोटी मुवेच पालेंदे बापुजी अपने आपनू आम जट्टानानू बख्रिया के पैंट दे बाकी बंद्यानू आपने संदू होन दी विशेशता समझा रहे सन। महाराजे पट्याडे दा गोद सिद्धू है ते सिद्धू संदू एक ब्राबर ही हुन इन्नी गल्या के साड़ी जगीर नाल अफेम डोड़ी चल देने ते महाराजे दा शाही ठाट भी कायव है। सिखी वेच ओ भी पक्का है अते असी भी। जे असी ना हुन दे तब तुसी मुसल्माना दा कीवगार सक दे सी। उन्हाने तो अड़ेकुणों अमरत ने शक ना सारे मुसल्माना ने अमरत शक लिया। केवल थोड़े जैकार जिना ने पाकिस्तान जानता फैसला दे दिता सी रैगसन। नूरे दे प्रवार विच्चों भी उत्थे कोई हाजर नहीं सी। नूरे होरा ने नी अमरत शक ना। मैं बापुजी नू पुछिया। रोड़ा पाई दा मल मैं कंगे कडे उना दे कार पहुंचा देते हन। ते उना ने पैन भी ले हन। नूरे दा अब्बा साई लोक है। वो चटका खान तो कत्रोंदा है। खेर मैं निप्ट लमांगा। बचारा बड़ा मान करदा है अपना। ते नू पहलियां छेज माता नूरे द नाली नाल था पास करवा देती हैं सन। तेरे हान दे हली चोथी वेच तक के खान दे फिर्देने। ते तूसो खना अठमी वेच हैं। ये सब बदरू साई दियां मेरवानियां ने बापुजी ने सारी गल मेरे कान वेच ही समझा देती। ते आप उपने काम मेच मगन हो जद बापुजी तो बदरू साई दे अमरत शकन सबंदी पुछ्या गया ता बापुजी ने एदर उदर दियां कई गला जोड के पिंडा दी पंचायत नू यकीन दवाया के बदरू साई ने उना दे सामने चाटके दी बूटी मूँवज खादी सी। ते फेर भी जद बा अमरतारी हो गया सी। इस विच चूट भी की सी। आज जद मैं शहीद्धा वाले पिपड़ कोल रेमते तो खंब मंगया ता उस दी बाप वेच लोहे दा कड़ा सी ते सिरूते पीडी चुन्नी। एगल बखरी है कि पीडी चुन्नी ने रेमते दे हुसंदी आब ने सी पटकासी ते नूरे दे गड़वेच भी। होनों नमाज ना भी पड़ते जे कोई होर उनानू वेखदा हुन्दा। इस विल्ले ता उना कोल मैं ही सां नूरे दा हम्ज माती ते बदरू साई दा प्राणा बद्यार थी। ओब द्यार थी जिसनू सबक पुल्लनते भी साई ने कदे नेसी मारया। ते साई भी ओ जेड़ा मारन लगया नूरे नाडवी लिहाज नेसी करता। जे कदी नूरा इस दा कारण पुछदा ता ओ दलील वेच ए ता मचारा माप्यांदे कर एकल्ला ही पुत्तर है। तो अड़ा की है। तुसी ता पांच हो। एक कदे नू क कुछ हो भी जावे तो कुछ नी विगरदा। ते इन्ना कहके साई एक चुपेड नूरे दे होर जड़ दिन्दा। सत्मी विच मैं ते नूरा माल पर जान लगपे सां। माल पर एकठे पढ़न कारण मैं ते नूरा होर भी मित्तर हो गय सां। उन्ज भी बापुजी नाल स आई हो रहां दे बहुत चंगे सुबांद सां। इसले उन्दा की डर सी। मैं गिड़ा पिंड़ा दे किसे बंदे नू दस्रन लगया सां। कि नूरा ते नूरे दा अब्बा नमाज बढ़ रह सां। मैं अधू तेर में वरेवेच सां। नूरा पंदरा को वरेदा रेम ते नूरे नाडों दोवरे वड़े सी। ते मैंनो याद है कि तीजी तक मैं बहुत सारे स्वाल रेम ते कुणों ही समईदा होंदा सी। ते होण ओचरी दी परी चुकी जा रही सी। बदरू साई नमाज बढ़ रहा सी। नूरा बड़ी छर्दा पाबनार कोस्ते कु बड़े आ होया सी। पेठ पिछों बोल्ले सो निहाल सच रेकाल दे जैकारे सुनाई देन लगगे। छामदे कुछ चार को बजेदा समा होवेगा। असे सारे ही सुत अनिंद्रे जाए पेंडवल्मू पाज तुरे। नमाज भी पूरी ना हो सकी। पैदे मारे चंगी तर वो उस देटे डिविचों बहर निकड़ाया। मैं पैपीत होके बर्शी वड़े वल्तक्या। ओ कोई नीले वस्तरा वड़ा को उर्सवार सी। साईने अख्या। सिरदार जी असी सेंग साज गय हां। असी अम्रत शक लिया है। एव इखो पीड़ा पटका थिकड़ा। ता एक मुच्छा बड़ी राजबूत ने अपनी तलवार दे एको वार नाल उस दा कड़े वड़ा हत कट दिता। उसने हत जोड़के मिन्नत करले दूजा हत भी जुकिया ता ओवी वड़ दिता। एनू भी कलो पाकस्तान मेरे वल इशारा करके किसी हूर ने किया। एता स सिखादा पुचंगी है ओई मूर्खो नूरे दे टड़ बच बर्शी खुबन बड़े ने हंग सेंग ने उसनू चड़किया ते मेनू चोक के अपनी कोडी ते सोट लिया। उस्तों पिछो मेनू नहीं पता की होया जा की ना होया मैं बेहोश हो गया सी। दूजे दन करना करों डर्नाल सेम गया सी हाली जो आके ही ता है विचारा अंद्रों अवाज आई मैं बोल पशाणया ता बाबा जीदा सी। पानावाई गुरू दा परलो ही आगे सी माने हंजू अब चो आख्या ते मेनू गोद विच लैके उकुटन लगबे। तो डर गया सी मेरा प माने आख्या ते दपटे नाल अपने हंजू पोंच के मेरा मूँ उसाफ कर लगबे। सदकेवारी फेर जायो पहला शहीदा दे परशाचर आलवो जिना दी किर्पा नाल इस दी जान बक्षी होई है। बाबाजी ने ड्योडी विच्चों ही स्यानी गल कीती। बीबी नू माने रोरो के मेननू दस्या के नूरे दियां पैणा जैना ते रहम तेनू जथे वाले नाल लेगेशन। वो अपने नाल मुसल्माना दियां हूर भी कई मट्यारा लेगेशन। साइन दे दो में हाथ ते एकलात वड़ी गई सी। नूरे दी उत्थे ही जान निकल गई सी। पेंड़ दे इक्की मुसल्मान वड़ देते गय सन। जिड़ा भी पीड़े पटके, कड़े जा नमे कच्छे वड़ा वखाई देता नैसी शड्या। गल्ला कर रही मेरी माधिया अख्छां पत्थर हो रही या सन। छाम नू जद असी शहीदां दे परशाद चला अन लगगे ता सार यां दे चेरे ते एक दैशत जी शाई होई सी। बाबा जी नू भी कुझ नहीं सी सोज रहा। किसे ने दस्या के बाबा जी दा पोसी वड़ा लंगोटिया मित्तर कान शाम दास अपने किसे मुसल्मान साथ पीड़ा पटका देन चलिया सी। पटके तो जथे वाड़या नू जापया के उसने भी ताजा अमरत शक्या सी। उसनों मुसल्मान समझ के उसने भी शुरा खूब देता सी। उन्हा कोड इन्नी वेल ही कित्थे सी के उपूरन पोचकेच कर दे। उन्हाने साढ़े पैंड हो सकदा है। बाबाजी नू कांशाम दास दी मौत दा इन्ना सदमा सी के शहीदी पोचके अर्दास करद्या भी उन्हा दे कदम डूल रहे सन। मरने नू ता कांशाम ने भी एक दिन मर ना ही सी। बाबाजी ने आप केड़ा बैठे रना सी। कांशाम दास ता पला तो खे थां वाईगरू वाईगरू ते राम राम केना सेख लिया सी। अ ते कंगे, कच्छे, कडे ते पटके पहन ले सन। इस दे उल्ट ओ मुसलमान जथे वाड़यां दी नजर नहीं सन चड़ सके जिना ने पेंड चड़के पाकस्तान जाना ता प्रवान कर लिया सी पर वरना प्रवान ने सी किता। पीड़े पटके जा नमे कच्छे भी नहीं सन पहनने। चार साब जादे पंज पियारे ते चाड़ी मुक्ते दी अरदास कर देयां बाबाजी दी अवाज नू पतानी की हुंदा जा रहा सी। अंत्विच जदो जिना तिरा नाम जपया, दे हाथ वाडा खूंडा डिग पया। बाकी अरदास भी बापुजी ने समापत केती। फेर बापुजी दे कैन अनुसार मैं शहीदन यां पंजे समाद्धा ते पूरा-पूरा परशाद राखाया। जिसनू मेरे वेखदे वेखदे ही शहीदन वाडे पिपर दे कां शक गये। बाकी सारे संस्कार्स मापत करके जद बापुजी सानुवी परशाद वंडण लगे तब बापा जी ने रोक देता। की गल। बापुजी ने पूछया। काके नुस परशाद दे दे पूरा को। बापा जी ने सुजाओ देता। साइं दी कबरते वी चड़ा आवे ते पिपड़ वाल वेह के रेमते, रेमते ने मैंनू एसे पिपड़ हेट कू उरके तक्या सी, पतानी प्यार नाल, पतानी के नानाल, ते होण उनु जथे वड़ी लेगे सन, पतानी क्यों, की मतलब बापुजी ने तके वड़ी कबरते परशाद चड़ाण दा कारण पुछ आके बापा जी ने उनन्हादे कन्विच आख्या, शहीदा दी हद्विच शायद उन्हाद इसली गलने सी किती के उन्हादे कोड़ ही, उन्हादी करामात ते शक्ट गर्नार, स्राप मिरजान दा डर सी, याद है, बापुजी ने उत्तर दिता, जिना ने अमरे शक्या सी, वो बचे रहे के नहीं? इनना कहके बाबाजी चौप कल हो गये. मैं समझया नहीं, बापुजी ने मोड आख्या. नहीं समझया था समझ. बाबाजी ने खेच के आख्या. कल बारे कौन जान दा? समाध्दान दी था, जे कबरां ते सुखना पूरी होन लग पे फेर. एगल बा बाबाजी दे कानवेच कही, तांके शहीद ना सोड लेड. मैं पाजिके साई दी कबरते परशाद राखाया, ते बाबाबाजी ने भी कोई इतराज ना किता. पतानी उननों बाबाजी दी गाल्दा विश्वाश आया सी के नहीं? शुक्रिया.